दोस्तों, हाल ही में ही भारत ने एक कदम ऐसा चला है जिसकी वजह से इस समय चाइना, अमेरिका और यूरोप के सभी देशों की नींद पूरी तरीके से उड़ चुकी है। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि पिछले पांच सालों से पीएम मोदी रशिया की यात्रा पर नहीं गए थे, लेकिन पांच सालों के लंबे इंतजार के बाद अब 8 से 9 जुलाई को पीएम मोदी रशिया की यात्रा पर जाने वाले हैं, जहां पर भारत और रशिया के बीच बड़ी-बड़ी डील साइन होने की उम्मीद की जा रही है। इसी बात ने इस समय अमेरिका, चाइना और यूरोप के सभी देशों की दुनिया को पूरी तरीके से हिलाकर रख दिया है, क्योंकि उम्मीद इस बात की की जा रही है कि इस मीटिंग के दौरान भारत रशिया से Su57 फाइटर जेट को खरीदने को लेकर बातचीत कर सकता है। लेकिन आप कहेंगे कि जब हम अपना एमका फाइटर जेट बना रहे हैं तो हमको Su57 फाइटर जेट की क्या जरूरत पड़ रही है। इस बात के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि अभी हमारे एमका फाइटर जेट को आने में 8 से 10 सालों का समय लगने वाला है और इतना हम अपनी वायुसेना का front liner fighter jet Sukhoi 30 को नहीं रख सकते हैं, क्योंकि सुखोई फाइटर जेट लगातार समय के हिसाब से पुराने होते जा रहे हैं। वहीं पर चाइना आने वाले 10 सालों के अंदर अंदर यानी कि 2035 तक अपनी वायुसेना में 1000 की संख्या में J20 फाइटर जेट के लेटेस्ट वर्जन यानी कि J20S को अपनी वायुसेना में शामिल करने वाला है और इन फाइटर जेट का मुकाबला हम अपने सुखोई 30 MKI से नहीं कर पाएंगे। इसी बात को देखते हुए हमारे कई डिफेंस एक्सपर्ट्स का कहना है कि हमको कुछ स्क्वाड्रन में रशिया से Su57 फाइटर जेट को खरीद लेना चाहिए और अगर हम रशिया से 3 से 4 स्क्वाड्रन भी Su57 फाइटर जेट की खरीद लेते हैं तो हम काफी आसानी से चाइना के J20 स्टेल्थ फाइटर जेट का मुकाबला कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर आपके मन में एक सवाल ये भी जरूर आ सकता है कि रशिया का जो Su57 फाइटर जेट है वो एक प्रॉपर स्टेल्थ फाइटर जेट है ही नहीं, तो हम उस फाइटर जेट को खरीदना क्यों चाहते हैं? तो आपको बता दें कि हाल ही में ही रशिया ने अपने Su57 फाइटर जेट में आई हुई सभी कमियों को ठीक कर लिया है, जिस कारण अब रशिया का Su57 फाइटर जेट एक प्रॉपर स्टेल्थ फाइटर जेट बन चुका है। और इस यात्रा के दौरान अगर भारत की तरफ से Su57 फाइटर जेट की कुछ स्क्वाड्रन को रशिया से खरीदने का फैसला ले लिया जाता है तो रशिया इन फाइटर जेट को भारत के अंदर भी बनाने के लिए पूरी तरीके से तैयार होगा। और उम्मीद इस बात की की जा रही है कि Su57 फाइटर जेट को भारत के अंदर HAL द्वारा ही बनाया जाएगा। और अगर हम रशिया से Su57 फाइटर जेट खरीदते हैं तो इसका हमको एक फायदा भी होगा और एक नुकसान भी होगा। फायदा हमको यह होगा कि Su57 फाइटर जेट के आने के बाद चाइना की इतनी हिम्मत नहीं होगी कि चाइना अपने J20 फाइटर जेट को भारतीय सीमा के पास भी ला सके और नुकसान हमको यह होगा कि अमेरिका हमारे ऊपर प्रतिबंध ना लगा दे।
और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको रशिया से Su57 fighter jet को खरीदना चाहिए या फिर आपका ये मानना है कि हमको 10 सालों बाद इनका फाइटर जेट को ही खरीदना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video.